हिजबुल्ला ने उत्री जडायल को मिसाइल हमलों से दहलाने का सिलसला जारी रखा है 21 अगस 2024 को लेवनान के इसलामी परतिरोध ने जडायल पर कतियूशा रोकेटों की बोच्छार की इस दोरान लडाकों ने इजरायल के पर्मुक सेने टिकानों पर भीशन हवाई हमले को अंजाम दिया समुन ने दावा किया कि लडाकों ने कपजे वाले सीरियाई गूलान के स्नोबार बेस को भी निशाने पर लिया गाजा के समर्थन में उत्री इस्राइल के हमले शुरू होने के बाद से ये स्नोबार बेस पर हिजबुला का दूसरा हमला है लिबनानी सीमा से 18 किलमेटर दूर स्नोबार बेस को इस्राइली सैना की उत्री कमान का एक परमुक फैसिलिटी माना जाता है ये पैदल सैना के सैनिको के लिएक ट्रेनिंग केम के रूप में भी काम करता है दावा है कि इसमें एक तोप खाना गोला बारूत केंदर भी है जो इसराइल के आइरन डॉम मिसाइल सिस्टम से घिरा रहता है बावजू दिसके हिजबुला के रोकेटों ने सेंध मारी कर इसराइली खेमे में जबर्दस्थ खल्बली मचा दी समू ने यहां इसराइल के बड़े नुकसान का भी दावा किया है हिजबुला दक्षणी लेबनान खास तोर से बीट लीफ पर इसराइली हमले से तमतमाया हुआ है रडाकों ने जवाबी बलटवार करते हुए एक सटीक हमले से हदाब यारोन साइट को निशाना बनाया इतना ही नहीं उसी साइट को फिर तौप खाने के गोले से भी हमला किया इसके अलावा हिजबुला ने जेरिक मिलिटरी एरपोर्ट के पास इसराइली सैनिकों की एक टुकडी पर भी हमला किया इसराइली मीडिया ने इस्जबुला के हमलों की पुश्टी करते हुए बड़े हमले के जानकारी दी लेबनान से उत्री इसराइल की और 60 से ज़्यादा रोकेट लौँण्च किये गए इससे 5 से ज़्यादा इसराइली घायल हो गए जबकि गोलान हाइट्स की कैट्सरीन में कई मारतों को νुखसान पहुचा। खास बात है कि हिज्बुला इसराइली सेने ठिकानों के लावा रिहाशी इलाकों में भी हमले कर रहा है। हिजबुला ने केटजरीन और गोलान हाइट्स में नागरिक अबादी के पास रोकेट बेरास से हमला किया आम इसराइलियों पर हमले होने से इसराइली पीम नितनियाओं के लिए मुसीबत बढ़ गई है हिजबुला के हमलों से उतरी इसराइल के हजारों घर तबा हो गए है साइरन की अवाजों के बीच लोग डरे और सैमे है दावा है कि हिजबुला कमांडर फवाद शुक्र की मोत के बाद से हिजबुला ने पहली बार इसराइल को इतनी बड़ी चोट पोचाई है जब शुरू होने के बाद ये पहली बार है जब हिजबुला ने नागरिक बस्ती को सीधे निशाना बनाया है इसराइली रेडियो ने बताया कि रोकेट हमले के बाद इसराइली सैना ने गोलान में कई सडकों को बंद किया इस बीच केटजरीन में इसराइली निवासियों को सुरक्षा के लिए बॉम शेरिटर्स में रहने की सला दी गई इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि अगनी शमंदल केटजरीन में जमीन पर है जहां सीधे हमलों के कारण आग लगी है और चोटे आई है रोकेट हमलों के चलते कबजे वाले गोलान हाइट्स में बार बार साइरन बचता रहा जबकि एक रोकेट नहारिया के पास अलर्ट साइरन को चक्मा देने में कामियाब रहा वहीं सफ़त के उपर भी धमाके सुने गए कैटजरीन में हिजगुला के हमलों के बाद पूर्व इसराइली पीम और विपक्षी नेता यायार लैपिड ने सोशल मीडिया पर एक मैप पोस्ट किया है इसमें इसराइल के उनी लाकों को दिखाया गया है जा साइरन बच रहे थे उनोंने कहा कि देश के उत्तर में एक दिन और अब कैटजरीन शैर में सीधा हमला सरकार ने उत्तर खो दिया है वहीं गोलान रीजटनल काउंसिल के पर्मुक ने परतिरोत के हमलों से लगी आग के पास वीड़ियो पोस्ट किया जिसमें उन्होंने कहा कि ये एक नई सर्चाई है इसराइली सरकार को इसे जल से जल खतम करना चाहिए उत्री इसराइल के लोग बीते 10 महीनों से अपना आसन तोश जता रहे हैं इसराइली सरकार उत्री बस्तियों पर हमलों को रोकने में फेल रही है जिससे पीएम नितन्याओ और उनकी सरकार सवालों के कट घरे में है गोरत लब है कि इसराइली सैनवी लगातार दक्षडी लेबनान में हिजबुला लडाको और उनके रोकेट लॉंचर साइट पर बंबारी कर रही है बताया जाता है कि पिछले साल अक्टूबर में संगर शुरू होने के बाद से लेबनान में 600 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं जिन में 400 से ज़्यादा इजबुला लडाके हैं तो वहीं 500 से ज़्यादा आम नागरिक भी शामिल है प्राइब झाल हम थिर्वादा दो ज़्यादावा थाव्यादा नागरिक वहाथ जड़ादाısı झाल झाल